राम राम किसान भाइयों, मैं अतुल कुमार तिवारी आपका अपने YouTube चैनल FarmersBelieve पर हार्दिक स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, मैं आज आपको लहसुन की खेती के बारे में सारी चीज़ों को बताऊंगा कि कैसे आप लहसुन की खेती को कर सकते हैं और इसमें क्या-क्या जो चीज़ें हैं उन्हें अपनाकर खेती को और अच्छा बना सकते हैं। तो किसान भाइयों, चलिए शुरू करते हैं। तो इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल पर अभी नए आए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो किसान भाइयों, जो लहसुन की खेती होती है वह आपकी सितंबर से अक्टूबर के महीने में लगा के कर दी जाती है, जिससे क्या होता है कि आपकी फसल जो है आपको जल्दी प्राप्त हो जाती है। तो किसान भाइयों, लहसुन का बीज जो आपका एक एकड़ में जो लगता है वह 150 से लेकर 160 किलो के बीच लगता है। इसमें आपको एक एक जो लहसुन की एक गांठ होती है उसमें से एक एक जवा को निकाल कर उसको बोना होता है और बो के आप जो है उससे उत्पादन अच्छा प्राप्त कर सकते हैं। जैसा कि आपने जाना कि बीज दर इतनी लगती है, अब उसके बाद बात आती है कि हम इस प्रक्रिया को कैसे कर पाएँ। तो इसको आप खुरपी के माध्यम से खेत में बेड बनाकर बीज से बीज की दूरी तीन से चार सेंटीमीटर और इसको पाँच सेंटीमीटर गहराई पर बो देना चाहिए। उसके बाद बात करते हैं कि कौन सी वैरायटी इसके लिए सबसे अच्छी होंगी। तो उन वैरायटियों में जो सबसे अच्छी वैरायटी हैं उनमें आप जो है ऊटी लहसुन बो सकते हैं, देसी लहसुन बो सकते हैं और जी टू लहसुन बो सकते हैं। जी टू लहसुन क्यों? क्योंकि जो आपका भंडारण में या कोल्ड स्टोरेज में रखने के लिए सबसे प्रसिद्ध लहसुन है वो आपका जी टू लहसुन है। इसलिए आप जी टू लहसुन की खेती करें और उससे आपको उत्पादन भी ज़्यादा प्राप्त होगा। तो किसान भाई, अब बात करते हैं कि लहसुन की खेती में हमें क्या-क्या तत्व डालने चाहिए, क्या उर्वरक डालने चाहिए। तो आपको D A P, S S P और एम ओ पी। अब म्यूरेट ऑफ पोटास यानी पोटास क्यों डाली जाती है? तो पोटास के डालने का कारण एक होता है कि जो हमारे लहसुन की गांठें बने, जो हमारे लहसुन हमारा जब आपका उत्पादन प्राप्त हो तो जो गांठें हों काफ़ी मोटी हों और बड़ी हों, जो आपके जवा निकले वो काफ़ी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए पोटास को डालना चाहिए तीस से चालीस किलोग्राम पर एकड़।
इन सभी बड़े हों।
उसके बाद बात करते हैं कि आप जैसे इन तत्वों को डाल दिए तो कौन सी भूमि इसके लिए सबसे अच्छी होगी। तो काली, अगर काली मिट्टी की भूमि है तो वह सबसे अच्छी होगी, लेकिन आप पीली मिट्टी की भूमि है तो वह भी अच्छी मानी जाती है। दोनों भूमियाँ बहुत अच्छी होती हैं इसके खेती के लिए। तो किसान भाई, जैसा कि पिछले वर्ष लहसुन इस खेत पर लगा था तो वह लहसुन में अच्छा प्राप्त हुआ था। इस साल भी हमने इसी खेत पर उतना ही लहसुन की रोपाई करवा दी है और लहसुन हमारा आप देख पा रहे हैं किसान भाई कि बढ़िया अच्छा थोड़े खरपतवार की समस्या है जो कि हम डाल नहीं पाए थे, तो अब खरपतवार की दवाई जो है वो कंपनी की एक आती है डेकल, उसी को डालकर हम इसका उपचार कर लेंगे।
अच्छा हो गया है। एडामा डाली जाएगी।
इससे बढ़िया है कि पिछले साल हमने जो दवाई डाली थी वो ज़्यादा अच्छी काम नहीं की थी और दवाइयों का असर पेड़ पर भी पौधा होता है, पौधों पर पड़ता है, इसलिए हम ज़्यादातर निकाई गुणाई ही करवा कर खरपतवारों को निकाल देते हैं, क्योंकि ज़्यादा हमने लगाया भी नहीं है, तो इसलिए से हम उस पर आसानी से क्रियाएँ कर सकते हैं। तो किसान भाई, अब आपने हम हमने आपको हमने वैरायटीज़ बता दी, ये सारी चीज़ें बता दी, सिंचाई प्रबंधन आपको पता है, एक इसमें जब आपकी लगे कि आपको पानी की आवश्यकता है तब आप पानी दीजिए।
उसके बाद
किसान भाइयों, सबसे मेन चीज़ जो है कि आपका खरपतवार प्रबंधन हो गया, सबसे मेन चीज़ आती है कि इसमें रोग और कीट प्रबंधन क्या होगा। कीटों में जो सबसे ज़्यादा कीट लगता है वो थ्रिप्स लगता है, थ्रिप्स लगता है, आपका जेसिड लगता है, एफिड लगता है। उसके बाद आपके जैसे कुछ रोग हो गए, जैसे एंथ्रेक्नोज हो गया, पाउडरी मिल्ड्यू हो गया, डाउनी मिल्ड्यू हो गया, और एक जलेबी रोग लगता है, वो लगता है एक आपका पत्ती सड़ने लगती है, ऊपर से पीली पड़ने लगती है, उनके रोकथाम है तो आप एक आता है इमिडाक्लोप्रिड प्लस फिप्रोनिल का मिक्सचर आता है, इन दोनों दवाइयों का, तो उसका आप छिड़काव कर दीजिए तो ये जो सारी समस्याएँ हैं अपने आप से ही ठीक हो जाती हैं, क्योंकि रस चूसक टूटों कीटों का जो प्रभाव होता है बहुत ज़्यादा होता है, तो इनका छिड़काव कर लीजिए।
था नहीं तो क्या करेंगे?
उसके बाद अब आप बात करते हैं कि पहली स्प्रे किस चीज़ का दें, पहला स्प्रे किस चीज़ का दें या पहली खाद कौन सी दें। तो पहली खाद के रूप में आप ईफको की सागरिका और यूरिया को मिलाकर खेत में डाल दें, उससे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट प्राप्त होंगे। तो किसान भाई, मैंने आपको सारी चीज़ें इन पॉइंट के आधार पर बता दी हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, और किसी भी तरह की वीडियोज़ पाने के लिए अपनी खेती से संबंधित हमें बताएं और हम आपको खेती का विश्लेषण पूरा प्रदान करेंगे।
से। हमें।
जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत।